नमस्ते और ओम शांति, आपको स्वागत है आपके दो सौ तिरानवे दिन के ईश्वरीय वरदान में, जहाँ पे परमपिता परमात्मा हमें अनुभवों के अनुसार माया के ऊपर जीत पहनने के लिए सिखाते हैं। तो देखें बाबा आज के वरदान में कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं अनुभव की विल पावर द्वारा, अनुभव का भी क्या होता है, एक विल पावर होता है। बोलते हैं ना कि जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनके अंदर अनुभव होता है, जिस कारण से उनके अंदर विल पावर होती है कि क्या सही है क्या गलत है, उसका निर्णय लेकर के उसके ऊपर डटे रहना। तो परमात्मा कहते हैं द्वारा माया की पावर का सामना करने वाले अनुभवी मूर्त भवा। तो एक हो गया दुनियावी एक्सपीरियंसेस में और एक हो गया जो परमात्मा कहते हैं आध्यात्मिक एक्सपीरियंस में, जिसमें कि हम ट्राई करते हैं अपने आप को प्योरीफाई करने का, पवित्र बनाने का, ताकि हमारे अंदर कोई भी विकल्प ना चले। विकल्प होते क्या है, वेस्ट थॉट्स भी हो सकते हैं, किसी के बारे में गलत सोचना, जिसको कहते हैं अहंकार के बारे में सोचना, क्रोध आना किसी के अगेंस्ट, या ego आपके अंदर जनरेट होना, तो वो भी एक प्रकार से, चाहे jealousy हो, वो भी एक प्रकार से विकल्प हो गया। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इनके अनुभवों के द्वारा भी समझ जाएं कि इसमें हमारा ही नुकसान है और हम इनको पहचान ले दूर से ही कि किसी के संकल्प या किसी के बोल या किसी की दृष्टि से हमें ऐसा फील हो रहा कि वो हमारे अंदर अहंकार या ego या क्रोध जनरेट करने की कोशिश कर रहा है, उत्पन्न करने की कोशिश कर रहा है, तो हम वहीं पर संभल जाएं, क्योंकि हमारे साथ बहुत बारी ऐसा हो चुका होगा। एक बारी किसी ने कुछ बोला, हम गुस्सा हो गए, सेकेंड टाइम बोला, थोड़ा सा कम गुस्सा हुआ है, चौथी बारी वही चीज़ किसी ने और ने बोली, तो हमारे अंदर क्या हो गया, अब हमारे अंदर स्थिरता आ गई कि अब उसका हमें कोई असर नहीं पड़ता। लेकिन साथ ही साथ हमारे पास उनके लिए कुछ बुरे सोच भी नहीं है। ऐसे नहीं कि हमने सहन तो कर लिया लेकिन अंदर मन से उनके प्रति बद्दुआएं निकल रही हैं, फिर हमने वो सब कुछ पाया नहीं जो कि हम पाना चाहते हैं शांति के लिए। फिर बाबा कहते हैं, विस्तार में चलें, सबसे पावरफुल स्टेज है, कौन सी पावरफुल स्टेज है? अपना अनुभव। अनुभवी आत्मा अपने अनुभव की विल पावर से माया की कोई भी पावर का, सभी बातों का, सर्व समस्याओं का सहज ही सामना कर सकती है और सभी आत्माओं को संतुष्ट भी कर सकती है। तो अगर कोई क्रोध करता है, अहंकार करता है, ईर्ष्या करता है, आपसे कोई कंप्लेन करने आता है, लेकिन अगर आपने रिवेंज नहीं लिया, अगर आपने वापस रिप्लाई नहीं किया, आप भी क्रोध में नहीं आए, अहंकार में नहीं आए, आवेश में नहीं आए, तो फिर वो आत्मा सेटिस्फाई हो गई। तो आपने चुपचाप काम करवा लिया, शांति से काम करवा लिया, वो आत्मा भी संतुष्ट, आप भी संतुष्ट। परमात्मा ये कहना चाहते हैं कि हम कोई भी कार्य को कर सकते हैं इस तरीके से। सामना करने की शक्ति से सर्व को संतुष्ट करने की शक्ति अनुभव के विल पावर से सहज प्राप्त होती है। सामना करने की शक्ति से, जो भी आते हैं, जो भी सिचुएशंस बार बार आती है हमारे सामने, उनका हम सामना करते रहते हैं और एक एक्सपीरियंस हो जाता है कि ठीक है, अब ये सिचुएशन आई, इसमें मैंने पिछली बार तो अहंकार दिखा दिया था, गलत बोल बोल दिए थे, क्रोध आ गया था मेरे को, लेकिन इस बारी में इसको अलग तरीके से, जो कि हमें परमात्मा पिता सिखाते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें, कि हर सिचुएशन को कैसे फेस किया जाए ताकि हमारे कर्म विकर्म ना बने, अपवित्र कर्म ना बने, इसलिए हम मुरली पढ़ते हैं, जिसमें कि हर दिन की सीख होती है कि बच्चे ये मत करना है, आज ऐसे हो सकता है, आज ये हो सकता है, इस सिचुएशन में ऐसे मत करना, ताकि हमारे जो पुराने पापों का बोझा है वो और ना बढ़ जाए। जो गठरी हमें हमारे सर पर ऑलरेडी है, कई जन्मों की गठरी, हम बढ़ाते ना जाएं। वो गठरी बढ़ेगी तो फिर शरीर में व्याधियां बढ़ेंगी, शरीर में दुख बढ़ेगा, क्योंकि पापों का और पाप कर्मों का जो हिसाब किताब होता है वो शरीर की बीमारियों के द्वारा ही आत्मा को सब कुछ चुक्त करनी पड़ती है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम हल्के होते जाएं, अनुभवी बनते जाएं और माया को पहले से ही दूर से पहचान लें कि ये इंसान मेरे साथ में कुछ बोलेगा और मुझे शांत रहना है। इतनी शक्ति आ जाती है मेडिटेशन करने से। तो परमात्मा कहते हैं सामना करने की शक्ति, सामना किसी व्यक्ति का सामना नहीं करना, अपने अंदर उत्पन्न होने वाले अहंकार क्रोध को सामना करना। किसी ने कुछ बोल दिया और अपने आपके अंदर बिल्कुल आप आग बबूला हो रहे हैं, लेकिन आपने अपने आप को रोक लिया परमात्मा के ज्ञान से। इसमें मुझे सोचना क्या है, करना क्या है। आपने आगे का सोचा कि मेरे को आगे जा कर के बिल्कुल शांत रहना है, मेरे को अपने कर्मों का देखना है, इस समय मेरे को जीत नहीं पानी है, इस समय इस इंसान को गिरा करके मेरे को ये नहीं दिखा देना कि ये कौन है और मैं कौन हूँ, क्योंकि मुझे आगे का सोचना है, मुझे अगले जन्मों का सोचना है। इतना दूर तक अगर हम सोच पाएं तो जाकर के हम अपने आप को बचा सकते हैं। उसके लिए दूरंदेशी भी बनना पड़ता है। तो सामना करने की शक्ति तभी आ सकती है से सर्व को संतुष्ट करने की शक्ति अनुभव के विल पावर, अनुभव भी हो गया कि विल पावर से सहज प्राप्त होती है। इसलिए हर खजाने को अनुभव में लाकर अनुभवी मूर्त बनो। खजाने क्या हैं? परमात्मा ने हमें एक्सप्लेन किया हुआ है कि हर एक सिचुएशन में कैसे उस सिचुएशन को फेस करना है, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वो किसी सिचुएशन में आप आगे हो, चाहे वो पदार्थों के द्वारा हो रहा है सिचुएशन आपके लाइफ में, आप उसको फेस, फेस कैसे करें और उसको आप पार कैसे करें अपने जीवन में बिना कोई पाप कर्म करते हुए। तो ये सब कुछ हमें कैसे मिला हुआ है? परमात्मा ने खजानों में दिया हुआ है, ज्ञान के खजाने, जिसको हम मुरली कहते हैं, जिसको कहते हैं स्वीट नॉलेज। मुरली तो मुरली हो गई, फ्लूट हो गई, लेकिन जो कि कानों में आत्मा को मधुर सुनाई दे और सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर दे, वो है मुरली। तो परमात्मा चाहते हैं कि आप भी आकर के इस ज्ञान को समझे, ज्ञान को लें और मुरली के साथ जुड़ें और परमात्मा के महावाक्यों को हर दिन सुनें। आपका दिन शुभ हो। ओम शांति।